जरकन्ड में कला संस्क्रिती और खासकर फिल्म को प्रमोट करने के उध्यसे से एक संस्था बनाई गई है जिसका नाम है जरकन्ड फिल्म निर्माता संग इस संग की ओर से आज पलामु जिला में उन विभूतियों को सम्मानित किया गया जो कला और संस्कृति में महत्वपून हस्तक्षेप करते हुए पलामु का मान सम्मान बराबर बढ़ाते रहने का काम किया है। इस बारे में विभूतियों को सम्मानित करके उनकी जो कला है उन्हें प्रोथसाहित करने का काम किया गया। या जो संग है वो काम आगे भी करेगा और उसे की कोशिश आज पलामु जिला में देखने को मिली है। ये प्लान में था कि हम लोगों को बिभिन जीलों में जाकर कलाकारों को कलासादकों को खोच-खोच कर उन्हें सम्मानित करना है। उन्हें पुरस्कृत करना है। जारखन फिल्म निमाता संग ने वैसे तो काफी योजनाय बना रखी हैं जिस पर समय समय पर कारिक किया है। लोगों को संगठित करना, कलाकारों को संगठित करना और उन्हें हर प्रकार की सुईधा मुहिया कराना। अभी फिल्हाल कोरोना काल में भी जारखन फिल्म निमाता संग ने राशन से लेकर के दवात चिकित्सा तक की सुईधा उन असहाय और जरुतमंद कलाकारों के लिए किया है। हम कलाकारों के बीच में प्रस्रिक्षन देने का कारे करते हैं, कलाकारों के बीच में समाजिक सुरक्षा की देने का कारे करते हैं और उनकी बिभिनिस समस्याओं का निप्टारा भी करते हैं। अभी तक जारखन फिल्म इनमाता संग ने अपने कारियों से 200 के उपर कलाकारों के समस्याओं को सुना है और उसका निराकरण भी किया है वहीं सम्मान पाकर प्रफुलिक तो कई कलाकार काफे उतसाहित नजर आएं और कलाकार जिने सम्मान मिला उन्होंने कहा कि इस तरीके की पहल बेहद ही जरूरी है इवा रंग कर्मी मनिज़ा सिग ने बताया कि ऐसे पहल से कलाकारों को प्रोसाहन मिलता है और वो और अपने कलाके छेतर में और बेहतर कर पाने में सक्षम होता है यह बहुत अच्छी पहल है लड़कियां आगे आएंगी क्योंकि यह होसला बढ़ाता है अगर कुछ सम्मान अगर मिलता है तो सम्मान एक प्राप करके होसला बढ़ता है और आगे काम करने के लिए एक प्रेड़ना मिलती है कि इससे और बहतर किया जा सकता है